बहुत लोगों की ये प्रॉब्लम होती है कि हम cookarmejeeraricekaisebnaye, क्योंकि cookarmejeeraricekaisebnaye बनाते हैं तो जो चावल का दाना है वो आपस में चिपक जाता है, अलग-अलग नहीं रहता। तो आज का वीडियो जो है वो आप पूरा देखिएगा, आपको पता चलेगा कि कुकर में हम झटपट jeerarice कैसे बनाएं और जो चावल का दाना है वो भी अलग-अलग रहेगा, ना ओवर कुक चावल होगा और ना अंडर कुक चावल होगा। क्योंकि कुकर में जो चावल हम बनाते हैं तो उसमें पानी जो है वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है, क्योंकि अगर हम पानी कम डालेंगे तो चावल टाइट हो जाएगा और अगर पानी ज़्यादा हो जाएगा तो चावल आपस में चिपक जाएगा। तो इसी ट्रिक्स के साथ हम आगे की रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने दो कटोरी चावल लिए हैं। चावल आपको जितना बनाना है आप उस मेज़रमेंट के हिसाब से चावल ले सकते हैं। तो यहाँ पे जो हमने दो छोटी कटोरी चावल लिए हैं और इनको हमने जो चावल हैं ये पहले से धो लिए हैं और इनको हमने धो के रख लिए हैं। ये चावल हमने भिगोया बिल्कुल भी नहीं है, सिर्फ धो के रखे हैं। और यहाँ पे हमने कुकर चढ़ा दिया है। कुकर में हमने थोड़ा सा देसी घी डाला है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक टीस्पून हमने डाला है देसी घी। और जब घी अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम उसमें एक टीस्पून जीरा ऐड करेंगे और जब जीरा अच्छे से भुन जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे चावल। आप यहाँ पे देसी घी की जगह बटर का यूज़ भी कर सकते हैं, लेकिन तेल का आप यूज़ मत करिएगा। देसी घी और बटर से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, तो आप एक बार देसी घी में ही बना के देखिएगा। तो ज-, जो जीरा है वो अच्छे से भुन गया था, तो यहाँ पे हमने चावल ऐड कर दिए हैं और चावल को ऐड करते ही हमने इसमें थोड़ा सा नमक ऐड किया है और नमक को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद इसमें ऐड करेंगे पानी। पानी यहाँ पे जितना चावल लिया है यहाँ पे तो हमने पानी जो है दुगने से थोड़ा सा कम हमने पानी ऐड किया है। हमने दो कटोरी चावल लिए थे तो जो पानी ऐड किया है वो हमने यहाँ पे चार कटोरी से थोड़ा सा कम ऐड किया है। तो यहाँ पे कुकर को अब हम ढक देंगे और पानी के उबलने का वेट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए कि पानी जो है वो उबलने लगा है, तो अब हम लिड लगा देंगे और यहाँ पे एक हम सीटी लगाएंगे, एक विसल लगाएंगे और दूसरा विसल का वेट करेंगे। जब पूरा प्रेशर भर जाएगा दूसरी विसल के लिए भी, तब हम गैस को ऑफ कर देंगे और जो कुकर का प्रेशर है उसको हम निकालेंगे नहीं, अपने आप ही निकलने देंगे। तो यहाँ पे देखिए चावल जो है वो बन के तैयार है। कुकर का प्रेशर जो है वो हमने निकाला नहीं था, अपने आप ही निकला है। और चावल भी आप देख सकते हैं कि ना ओवर कुक है ना अंडर कुक है। तो इस तरीके से हल्का सा स्पैचुला से चावल को हम मिक्स कर लेंगे, जिससे चावल जो है वो आपस में मिक्स ना हो, क्योंकि अगर हम ऐसे ही चावल को छोड़ देंगे और ठंडे हो जाएंगे तो चावल जो है वो आपस में मिक्स हो जाएंगे। तो इस तरीके से हल्के हाथ से ही स्पैचुला को हमें इस तरीके से करना है कि जो चावल का दाना है वो अलग-अलग हो जाए और आपस में ना चिपके और ना चावल का दाना ना टूटे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि चावल का दाना एक एक बिल्कुल अलग-अलग है, खिला खिला है, ना टाइट है चावल का दाना और ना ही ओवर कुक है। तो यहाँ पे अब हम इसको सर्व कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए कि हमने इसकी प्लेटिंग कर ली है। हल्का सा हरा धनिया हमने इसके ऊपर डाला है और हरी मिर्च। तो आप इसको दाल के साथ, सब्ज़ी के साथ, पनीर के साथ, मंचूरियन के साथ, किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। और इसमें हमने नमक ऐड किया है तो ये चावल ऐसे ही खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इस तरीके से आप भी एक बार बना के देखिएगा, जब आप इस तरीके से चावल बनाएँगे एक बार तो आप इसके साथ ना दाल लेंगे ना सब्ज़ी लेंगे, आप ऐसे ही इस चावल को एंजॉय करेंगे, ये इतना टेस्टी लगता है। बस कुकर में चावल बनाते समय अगर आप कुछ चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो जो चावल है आपका बिल्कुल एक एक दाना अलग अलग खिला खिला बनेगा, ना ओवर कुक होगा ना अंडर कुक होगा। क्योंकि चावल कुकर में बनाते समय हमें पानी का बहुत ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि कुछ चावल जो होता है वो पानी को ज़्यादा सोख करता है और कुछ जो चावल होता है वो पानी को कम सोख करता है। या आप अगर चावल कुकर में बना रहे हैं और अगर आप पहले से ही चावल को भिगो के रख रहे हैं तो आप उसमें सिर्फ एक सीटी लगाइए और और तुरंत उसको बंद कर दीजिए, वो उतने ही प्रेशर में चावल पक जाएगा क्योंकि आपने उसको पहले से भिगोया हुआ है। तो बस कुछ चीज़ों का अगर ध्यान रखेंगे आप तो जो कुकर में चावल बनाएंगे वो बिल्कुल खिला खिला बनेगा। तो आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए और कमेंट करके हमको ज़रूर बताइए कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा। और मेरे चैनल पर नए हो या अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। इसी तरीके की रेसिपी आपको पर डे मेरे चैनल पर मिलती रहेंगी, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए एंड चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.